नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके के ऑथेंटिक अपडेट्स मिलती रहें। और जिन छात्रों ने अभी भी target with P S Parihar app को डाउनलोड ना किया हो तो डाउनलोड कर लें या target with P S Parihar dot com website को जरूर देखें, उसमें भारत की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की टेस्ट सीरीज उपलब्ध करा दी गई है। सबसे पहली सूचना है aided junior हाई स्कूल भर्ती की। Aided junior हाई स्कूल भर्ती में लगभग तेरह हज़ार आवेदन हो चुके हैं और विद्यार्थियों को ये समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार वो किस विषय के लिए आवेदन कर रहे हैं, क्योंकि आवेदन फॉर्म में कहीं कोई भी विकल्प नहीं दिया हुआ है। इसके लिए पीएनपी के जो सचिव हैं उन्होंने अपना एक बयान दिया है। देखिए, ये लिखा हुआ है कि प्रदेश में तीन हज़ार उनचास अशासकीय सहायता प्राप्त aided junior हाई स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। चार दिन में ही शनिवार शाम छः बजे तक तकरीबन बयालीस हज़ार से अधिक ने पंजीकरण कराया और तेरह हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने अंतिम रूप से आवेदन भी कर दिया। प्रधानाध्यापक के तीन सौ नब्बे व सहायक अध्यापक के पंद्रह सौ चार सहित अठारह सौ चौरानवे पदों पर लिखित परीक्षा अठारह अप्रैल को एक साथ कराई जाएगी। सहायक अध्यापक के लिए एक और प्रधानाध्यापक पद के लिए दो प्रश्न पत्र होंगे। अभ्यर्थी सत्रह मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे लिखा है कि आवेदन कर रहे अभ्यर्थी वेबसाइट पर विकल्पों का, विषयों का विकल्प न मिलने से परेशान हैं। ज्ञात हो कि शासनादेश में कहा गया था कि अभ्यर्थी को भाषा हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी में से एक, सामाजिक अध्ययन, गणित व विज्ञान विषय में से एक का चयन करना होगा, लेकिन वेबसाइट पर विषयों का विकल्प ही नहीं है। इसकी शिकायत परीक्षा संस्था से की गई है। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी का कहना है कि ओ एम आर पर अभ्यर्थी को विकल्प देना होगा और उसी के आधार पर परिणाम जारी होगा। अभी सिर्फ वही अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जो स्नातक उत्तीर्ण हैं और वहीं विषयवार पदों का जो ब्यौरा है नियुक्ति के समय शिक्षा निदेशालय जारी करेगा कि किस विषय के कितने पद हैं, यानी कि भाषा के कितने पद हैं और जो साइंस के हैं, गणित और विज्ञान के कितने पद हैं और सामाजिक विज्ञान के कितने पद हैं। वहीं अर्हता को लेकर के हो सकता है एक या दो दिन में और कोई गाइडलाइन जारी हो। और जहां तक अगर आप शासनादेश को देखेंगे और अगर आप नियमावली को देखेंगे तो दोनों में केवल और केवल स्नातक लिखा हुआ है, ये नहीं लिखा है कि संबंधित विषय में स्नातक, केवल स्नातक के साथ में उच्च प्राथमिक टीईटी। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भी आज काफ़ी सूचनाएं हैं। सबसे पहली सूचना तो ये है कि पीसीएस में इस बार रिकॉर्ड सात लाख आवेदन हुए हैं और लिखा कि बढ़ाई जाएगी परीक्षा केंद्रों की संख्या। पीसीएस के चार सौ, एसीएफआरएफओ के सोलह पदों पर होनी है भर्ती।
और यहाँ पर नीचे लिखा है कि पीसीएस 2021 और एसीएफ आरएफओ 2021 के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को रिकॉर्ड सात लाख आवेदन मिले हैं। पीसीएस के 400 और एसीएफ आरएफओ के 16 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 13 जून को प्रस्तावित है। बड़ी संख्या में आवेदन आने के कारण इस बार आयोग को अतिरिक्त परीक्षा केंद्रों की व्यवस्था करनी होगी। अगली सूचना भी है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एक भर्ती लिखा है कि प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या छियालीस के तहत एक विषय भूगर्भ विज्ञान में असिस्टेंट प्रोफेसर के एक पद और विज्ञापन संख्या 50 के तहत उनचास विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 2002 पदों पर भर्ती के लिए जारी आवेदन प्रक्रिया में आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को जाति प्रमाण पत्र के मामले में राहत दे दी गई है। आवेदन के लिए वर्तमान में उपलब्ध जाति प्रमाण पत्र भी मान्य होगा, लेकिन इंटरव्यू में उन्हें उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की ओर से दिए गए नए प्रारूप के आधार पर प्रमाण पत्र बनवाना होगा और इसके साथ ही होम साइंस विषय के अंतः संबंध यानी कि अलाइड विषयों के अभ्यर्थियों को भी आयोग ने राहत दे दी है। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया 25 फरवरी को शुरू हुई थी। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को जाति प्रमाण पत्र बनवाने के लिए जो प्रारूप दिया गया था उसे बनवाने में एक माह से अधिक का समय लग सकता है। वहीं पर ग्रेड के मामले में भी राहत दी गई है। लिखा ग्रेड पाने वाले अभ्यर्थियों को भी दिया गया है विकल्प। लिखा है कि ग्रेडिंग सिस्टम के आधार पर ग्रेड दिए जाते हैं। वहाँ के अभ्यर्थियों को निर्धारित फार्मूले के आधार पर ग्रेड को प्रतिशत में परिवर्तित करना है और उसी को अपने आवेदन में अंकित करना है। एक और सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से आजकल बहुत सारे जो अभ्यर्थी हैं उनका अभ्यर्थन निरस्त किया जा रहा है क्योंकि वो वांछित अभिलेख हैं, वांछित समय पर जमा नहीं कर पाए हैं और उसकी जगह दूसरे अभ्यर्थियों को मौका दिया जा रहा है। अभी हाल ही में ऐसा कुछ और भर्ती में भी हुआ है, खासतौर से एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में। लिखा है डायट प्रवक्ता का अभ्यर्थन निरस्त, नए का चयन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से वांछित अभिलेख न देने वालों का अभ्यर्थन निरस्त होने की प्रक्रिया जारी है। आयोग ने उत्तर प्रदेश राज्य शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद की इकाइयों, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान डाइट प्रवक्ता पर चयनितों का अभ्यर्थन निरस्त किया है। यूपीपीएससी की ओर से कहा गया है कि प्रवक्ता हिंदी के छिहत्तर पदों के लिए तदर्थ रूप से चयनित अभ्यर्थी बबली कुमार आलोक शुक्ल की ओर से तय समय में वांछित अभिलेख प्रस्तुत नहीं किया गया है, इसलिए उनका जो अभ्यर्थन है वो निरस्त किया किया गया है। बबली कुमार के स्थान पर अरुण मिश्र व आलोक शुक्ल के स्थान पर अजय कुमार मौर्य का जो नाम है वो संस्तुत कर दिया गया है। अब जो अगली सूचना है वो है एसएससी की। एसएससी की मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ परीक्षा में आठ हज़ार नौ सौ बानवे चयनित, ये जो परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। कर्मचारी चयन आयोग की जो परीक्षा है वो 2019 की है और यहाँ पर लिखा है कि कर्मचारी चयन आयोग ने मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ परीक्षा 2019 का अंतिम परिणाम जारी कर दिया गया है और इनको दो आयु वर्गों में बांटा गया है, 18 से 25 और 18 से 27। इसके बाद में अगली जो सूचना है वो है दिल्ली पुलिस में दरोगा भर्ती पेपर एक की उत्तर कुंजी जारी। और कर्मचारी चयन आयोग ने दिल्ली पुलिस व केंद्रीय बलों में दरोगा भर्ती 2020 पेपर एक की परीक्षा की उत्तर कुंजी वेबसाइट पर जारी कर दी है। अभ्यर्थी अब 4 अप्रैल तक वेबसाइट से प्रिंट ले सकते हैं। एसएससी की कुछ और भी सूचना है आज के समाचार पत्रों में कि जैसे जो कांस्टेबल जीडी की भर्ती हो रही है वो एसएससी की ओर से अंतिम परीक्षा होगी। अब इसके बाद से टीयर वन की जो परीक्षा है वो सीईटी, अब वो सीईटी से ही होंगी। लिखा है कि पहले चरण की परीक्षा कराएगा सीईटी और एनआरए सितंबर से सरकारी नौकरियों के लिए प्रारंभिक स्क्रीनिंग ऑनलाइन परीक्षा कराएगी। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से कांस्टेबल जीडी 2020 के बाद पहले चरण की स्क्रीनिंग ऑनलाइन परीक्षा की जिम्मेदारी राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी को सौंपी गई है। एसएससी की ओर से 25 मार्च को घोषित होने वाली कांस्टेबल जीडी 2020 परीक्षा आयोग की ओर से अंतिम स्क्रीनिंग परीक्षा होगी। इसके बाद आयोग की ओर से पहले चरण यानी टीयर वन की परीक्षा के लिए कोई विज्ञापन जारी नहीं होगा। सितंबर 2021 से एसएससी, रेलवे, बैंकिंग की जो परीक्षाएं हैं उनके लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा और इसी स्कोर कार्ड के आधार पर मुख्य परीक्षा या जो आगे की जो परीक्षाएं हैं उनमें विद्यार्थी बैठेंगे। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में पीईटी का आयोजन किया जा रहा है सभी भर्तियों के लिए, इसी तरीके से केंद्र सरकार की जो भी भर्तियां होती हैं, चाहे रेलवे की हो, चाहे वो बैंकिंग की हो, चाहे वो एसएससी की हो, इनके लिए जो प्रारंभिक परीक्षा होती है वो अब सीईटी से होंगी। उसी के बारे में यहाँ पर यह जानकारी दी गई है। यहाँ पर लिखा है कि जो सीईटी का जो स्कोर कार्ड होगा वो एनआरए या नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के द्वारा होगा और सीईटी में केंद्र की लगभग 20 भर्ती एजेंसियां शामिल होंगी। अब बारी है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। लिखा हुआ है कि सचिव अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को आदेश पालन का दो माह का समय। असल में मामला ये है कि एक छात्र हैं, वो अपनी ओएमआर देखने के लिए, अपनी उत्तर पुस्तिका देखने के लिए कोर्ट चले गए थे और कोर्ट ने इनको आदेश दिया था, लेकिन अभी तक इनको जो है ओएमआर नहीं दी गई है और ये जो ओएमआर है वो है आबकारी कांस्टेबल की। यहाँ पर लिखा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री को कोर्ट के आदेश का पालन करने के लिए दो माह का समय दिया है। कहा है कि फिर भी पालन नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की जाएगी। कोर्ट ने याचिका निस्तारित करते हुए याची को पालन न होने पर दोबारा अवमानना याचिका दाखिल करने की छूट दी है। कोर्ट ने सचिव को 12 जनवरी 2021 को तीन हफ्ते में याची को आबकारी कांस्टेबल भर्ती की ओएमआर सीट देने का निर्देश दिया था, जिसकी अवहेलना करने पर यह अवमानना याचिका दाखिल की गई थी। यह आदेश न्यायमूर्ति सुनीत कुमार ने अश्विनी आर्य व सात अन्य की अवमानना याचिका पर दिया है। अगली सूचना भी है यूपी ट्रिपल एस सी की, जिसके बारे में मैंने कल ही एक वीडियो बनाया था और आप लोगों से बताया था कि होम्योपैथी फार्मासिस्ट।
पद के लिए चयनित अभ्यर्थियों की जो काउंसलिंग है वो 16 तारीख से होगी। इसका जो पूरा विवरण है वो वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया, आप लोग वहां पर जाकर के देख सकते हैं। नब्बे नब्बे विद्यार्थियों को रोज बुलाया जाएगा, लगभग चार सौ बीस अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। अगली सूचना है जेल वार्डर भर्ती की। लिखा है कि जेल वार्डर के तीन हज़ार छः सौ अड़तीस पदों के लिए कट ऑफ जारी कर दी गई है। ये देखिए पूरा कट ऑफ यहाँ पर लिखा हुआ कि समान वर्ग का कितना गया है, ओबीसी का कितना गया है, अनुसूचित जाति का कितना गया है, अनुसूचित जनजाति का कितना गया है, महिलाओं का कितना गया है। तो यहाँ पर जेल वार्डर की जो परीक्षा हुई थी उस परीक्षा का जो कट ऑफ है उसी की यहाँ पर चर्चा की गई है। अब इन अभ्यर्थियों का जो फिजिकल है, शारीरिक दक्षता परीक्षा है, वो बाईस तारीख से होना है। लिखा प्रदेश में जेल वार्डर के तीन हज़ार छः सौ अड़तीस पदों के लिए हुई लिखित परीक्षा के बाद कट ऑफ जारी कर दी गई है। इसके बाद में कुछ और भी सूचना है वो current affairs से संबंधित हैं, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जा सकती हैं, उनको भी इसमें समाहित कर दिया गया है। जिस दिन कुछ महत्वपूर्ण current affairs होती है उसको इस वीडियो में जोड़ दिया जाता है। लिख जैसा कि लिखा कि चौथे टेस्ट में भारत ने इंग्लैंड को पारी और पच्चीस रन से हराया, सीरीज पर किया कब्जा। काफ़ी महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है, चूँकि ये इसके बाद जो भारत है वो सीधे टेस्ट चैंपियनशिप के अब फाइनल में पहुंच गया है। और शुरू में पहला टेस्ट है वो भारत हार गया था, उसके बाद में लगातार भारत ने तीनों जो टेस्ट हैं वो जीते हैं और तीन एक से ये पूरी सीरीज भारत ने जीती है। और इस सीरीज में लिखा है कि मैन ऑफ द मैच है वो ऋषभ पंत हैं और मैन ऑफ द सीरीज की अगर बात करें तो रविचंद्रन अश्विन, इन दोनों के नाम याद कर लीजिए, जरूर किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जाएगा। अब जो भारत है वो फाइनल में पहुंच गया है टेस्ट चैंपियनशिप के, और अब जो है जून के महीने में भारत और न्यूजीलैंड के बीच में मैच होगा। कन्नड़ साहित्य के मशहूर कवि लक्ष्मी नारायण भट्ट का भी निधन हो गया है और ये भी किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जा सकता है, इनका नाम याद रखिएगा। लिखा है कन्नड़ साहित्य के मशहूर कवि, आलोचक, अनुवादक एन एस लक्ष्मी नारायण भट्ट, ये भी पूछा जा सकता है कि ये कहाँ के हैं, तो याद रखिएगा कर्नाटक के हैं और इनका नाम भी याद रखिएगा, किस चीज़ से संबंधित है ये भी याद रखिएगा। और लिखा है कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री S D Kumaraswamy, C M B S Yediyurappa ने उनके निधन पर शोक जताया है। अगला current affair है, मंगल की सतह पर रोवर ने तय की इक्कीस फुट की दूरी। अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, उसने परसीवियरेंस रोवर भेजा है मंगल ग्रह पर और जीवन की खोज के लिए। उसी के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ कि रोवर ने अपनी पहली प्रायोगिक मुहिम के तहत इक्कीस फुट छह दशमलव पाँच मीटर की दूरी तय की है। मंगल पर उतरने के दो सप्ताह बाद परसीवियरेंस रोवर इस ग्रह पर जीवन की संभावना तलाशने के अभियान में जुटा है। तो याद रखिएगा दो बातें कि परसीवियरेंस रोवर जो यान है वो किस देश का है, किस देश से संबंधित है, तो वो अमेरिका का है, नासा से संबंधित है। किस ग्रह में गया है, तो वो मंगल ग्रह पर गया है, लाल ग्रह पर गया है। अगली सूचना है कि आईपीएल का आगाज नौ अप्रैल से होगा। लिखा है इंडियन प्रीमियर लीग के आगामी सत्र का आगाज इंग्लैंड के खिलाफ सीमित ओवरों की सीरीज के खत्म होने के बारह दिनों बाद नौ अप्रैल से होगा और यह जानकारी बीसीसीआई के एक सूत्र ने शनिवार को दी है। इस बार भारत में ही आईपीएल होने जा रहा है और आप लोगों को पता होगा कि पिछली बार का जो आईपीएल है आईपीएल है वो सऊदी अरब में हुआ था और वहाँ पर पिछली बार मुंबई इंडियंस ने ये मैच जीता था। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।